Mohsin Raza साहब, अयोध्या के नाम पर, राम मंदिर के नाम पर, चूंकि यहां से कुछ ही दूरी पर भव्य राम मंदिर के निर्माण का कार्य चल रहा है और आप लोगों का जैसा कि दावा है दिसंबर 2023 तक राम मंदिर में भगवान श्री राम विराजमान हो जाएंगे, वहां पर जाकर राम के नाम पर 2022 में मिलेंगे वोट बीजेपी को।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी हमारे लिए प्रभु श्री राम हमेशा आस्था हमारी प्रभु श्री राम में है, हमारे आदर्श हैं। और आज हम राम की पहाड़ी पर बड़े गर्व से बैठे हैं कि यहाँ पर शिलान्यास हो चुका है और समाजवादी पार्टी का कोई यहाँ पर सदस्य नहीं है। तो ये भी अपने आप में ये बात हम बताना चाहते हैं, हम भूलेंगे नहीं कि एक दिन वो था जब इसी सरयू में हमारे तमाम राम भक्तों की लाशें तैर रही थीं। हम तब से संकल्पित थे कि हम मंदिर बनाकर ही मानेंगे और आज हम सिद्धि की तरफ जा रहे हैं। यह हमारी आस्था है, हमारा संकल्प था, हमारे लिए चुनावी एजेंडा नहीं है। ये हमारी धार्मिक नगरी है जिसको हम अयोध्या के नाम से जानते हैं। हो सकता है अभी कांग्रेस से आप बात करें तो कांग्रेस के लोग कहें ये फैजाबाद है, ये यहाँ पर ये फैजाबाद करना चाहते हैं अयोध्या की धार्मिक नगरी में, जहां हम सब करोड़ों करोड़ हिंदुस्तानियों की आस्था है। तो इनसे पूछिए जिन्होंने हलफनामा दिया सर्वोच्च न्यायालय में, ये प्रभु श्री राम पर प्रश्न चिन्ह लगाते थे कि काल्पनिक हैं, हैं कि नहीं है। तो ऐसे लोग भी आज आएंगे। लेकिन हमारे लिए विकास, राष्ट्र और राष्ट्र के 130 करोड़ लोग जिनको लेकर हम अपनी सांस्कृतिक धरोहरों को बचाते हुए देश को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी भारत के लिए समर्पित है, हम किसी परिवार के लिए समर्पित लोग नहीं हैं, भारत की 130 करोड़ जनता के लिए समर्पित।
ठीक है। सुरेंद्र राजपूत जी ये कह रहे हैं कि राम के नाम पर नहीं, विकास के काम पर हमें वोट मिलेंगे और राम हमारे आराध्य हैं, उनको हम वोट के लिए, राजनीति के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहते। लेकिन कांग्रेस पार्टी फैज को आबाद करना चाहती है फैजाबाद के जरिए, क्या है इस पर जवाब आपका?
देखिए, सच बात यह है कि ये लोग सिर्फ राम के नाम पर वोट लेने वाले लोग हैं। धर्म से, आस्था से इनका कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ खिलवाड़ करते हैं। आपके सामने है कि जब कण-कण में व्यापे हैं राम और मत फैलाओ दंगा लेकर उनका नाम। आप एक छोटी सी बात बताइए ना कि राम की बात कर रहे हैं, हम सब राम की बात कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राम का मंदिर बन रहा है। राम के बच्चों की भी तो बात कर लीजिए, 70 लाख रोजगारों की भी तो बात कर लीजिए। राम के बच्चे वो किसान नहीं है क्या जो 11 महीने से सड़क पर बैठे हुए हैं? राम के बच्चे वो महिला नहीं थी, हाथरस की बच्ची नहीं थी क्या जिसको पेट्रोल डीजल पता नहीं किस किस चीज से जला दिया गया? राम की बच्ची वो लखीमपुर की नहीं थी क्या जिसका चीरहरण कर रहे थे? राम के बच्चे वो किसान नहीं थे क्या जिनको थार की मार से कुचल दिया गया? राम के बच्चे वो 3 महिलाएं नहीं थी जो किसान आंदोलन में ट्रक से कुचल दी गई है?
राम के बच्चों का भी काम कीजिए, रोजगार दीजिए। राम तो मेरे कण कण में है, मेरे मन मन में है। और इसी राम पैड़ी की जिसकी बात कर रहे हैं, जिस अयोध्या की बात कर रहे हैं, मैं आपको बताऊं कि इसी राम पैड़ी का अगर किसी ने राम पैड़ी बनाई है तो कांग्रेस पार्टी ने 80 से 89 के बीच में श्री निर्मल खत्री जी के नेतृत्व, हंसने दीजिए, देखिए मैं, मैं इनकी बात पे भी एक, एक, एक मिनट, एक मिनट, अगर ये हंसना चाहते हैं तो हंसे, ऐतिहासिक तथ्यों को और सत्यों को बदला नहीं जा सकता।
ये हंस रहे हैं आपकी बात पे Mohsin Raza साहब, आप बता दीजिए क्यों मुस्कुरा रहे हैं आप इतना ज्यादा? हाँ
यहां पर जितने लोग बैठे हुए हैं, जो लोग जानते हैं इस बात को, जो लोग अयोध्या को जानते हैं, वो जानते हैं कि इस राम की पैड़ी का निर्माण कांग्रेस ने कराया। वो जानते हैं सरजू के तीनों पुलों का, चाहे वो क्या नाम पक्का पुल पहले वाला पुराना हो नया हो, और चाहे वो रेलवे का पुल हो, वो कांग्रेस ने कराया। वो जानते हैं कि इस पूरी राम की पैड़ी पर जो लिफ्ट इरिगेशन कराई वो कांग्रेस ने कराई। सच बात यह है, इन्होंने एक भी काम, अब सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद जो काम हो रहे हैं उनको छोड़ दीजिए, उससे पहले का एक काम इन्होंने राम के नाम पर दाम लिया, वोट लिया, इसके अलावा कुछ नहीं।
हाँ, चलिए मैं जवाब ले लेती हूँ, ठीक है डॉक्टर एम एच खान, मैं आपके पास आऊंगी, ठीक है। आप इतना ज्यादा मुस्कुरा रहे थे, वो कह रहे थे कि जिस रामपैड़ी पर हम बैठे हुए हैं वो कांग्रेस पार्टी के राज्य में बना है।
सबसे पहले तो मैं अपने देश की जनता को आज तक के चैनल से बताना चाहता हूं कि ये वही कांग्रेस के प्रवक्ता हैं जिसने हमेशा राम मंदिर में रोड़ा अटकाने के लिए अपने वकील खड़े किए और कहा कि साहब चुनाव के बाद इसका फैसला लाइएगा, चुनाव से पहले मत लाइएगा, क्योंकि ये, ये चुनावी राजनीति ये करते थे।
ये बात तो सच है ना सुरेंद्र जी? हाँ, नहीं सच नहीं है,
हमारी आस्था पर चोट, 130 करोड़ लोगों की आस्था पर चोट अगर कोई करता
पूरी तरीके से झूठ है।
वो कह रहे हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं।
था, ये ना राम में विश्वास रखते हैं ना इनकी आस्था है। अगर आस्था होती तो ये राम पहड़ी के पहले या पहुंच जाते वहां शिलान्यास के दौरान। इन्होंने शिलान्यास से भी अपने को इसलिए दूर रखा क्योंकि इन्हें तुष्टिकरण की राजनीति करनी है। हमें प्रभु श्री राम के बार बार दर्शन करने हैं, हजार बार करने हैं और उन लोगों को समर्पित करना है राम मंदिर बनाकर जिन्होंने बलिदान दिया था इस मंदिर के बनाने के लिए। हम संकल्पित लोग हैं। और देश की जहां तक बात की तो विकास आज आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में अभूतपूर्व विकास हुआ है सात वर्षों के अंदर, जो कभी साठ वर्षों में नहीं हुआ था। कांग्रेस एक शौचालय तो दे ना सकी देश के लोगों को, ये विकास की बात करेंगे।